Malkangiri जिला Odisha के जो टेन एल डब्ल्यू अफेक्टेड स्टेट है और सेवेंटी डिस्ट्रिक्ट है उन, उन ये Malkangiri जिला उसके अंदर आता है सेवेंटी डिस्ट्रिक्ट में। और जो एल डब्ल्यू अफेक्टेड एरिया में डेवलपमेंट का प्रोसेस थोड़ी धीमा चल रहा है। केंद्र सरकार की ओर से जो जितना भी कोर्स रुपए आते हैं यहाँ पर, मगर वो तो इम्प्लीमेंट नहीं होता है ग्राउंड में।
देखिए, जो ये जो हमारे भंडारी ये एजेंसी और दे डिडाई अथॉरिटी है जो ट्राइबल ट्राइबल के लिए बनाया गया है, हाँ, तो इस योजना के तहत करोड़ों करोड़ों रुपया सरकार के द्वारा से राज्य सरकार को भेजा जा रहा है और ये इसका अभी तक ग्रास रूट तक पहुंचना चाहिए, ट्राइबल पीपल तक पहुंचना चाहिए, लेकिन आज तक नहीं पहुंचा। यहाँ पर देखा जाता है इस दफ्तर में दफ्तर में employment के लिए दौड़ धूप होता है और इसमें एंट्री करने के लिए, इस पदभार को संभालने के लिए लोग हुमर पड़ते हैं, लेकिन आज भी बहुत सारा दफ्तर नाम की लेवल केवल है, इसका सैलरी उनको मिल रहा है, लेकिन दफ्तर बंद पड़ा हुआ है और पैसा भी केंद्र सरकार से भेजा जा रहा है ये डेवलपमेंट, ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए। ये जो एजेंसी बना है, जो अथॉरिटी बना है, बंदे एजेंसी और डीडाई अथॉरिटी बना है, ये ट्राइबल के लिए है और आज तक जिस प्रकार से डेवलपमेंट होना चाहिए उस प्रकार से डेवलपमेंट नहीं हुआ। लोगों को जानकारी नहीं है, ट्राइबल को अवेयरनेस भी नहीं है। अवेयरनेस कैंप बिठाया जाए ट्राइबल को लेके और इसका बेनिफिट उन तक पहुंचा जाए। ये आज तक हमको लगता है इतने सालों में करोड़ों करोड़ रुपया इनके डेवलपमेंट के लिए पैसा आया, लेकिन आज तक इनका खर्च इनके ऊपर खर्च नहीं हुआ है। केवल ऑफिसर है जो दफ्तर में बैठता है, वह जस्ट सैलरी लेता है। ऑफिस है कहीं खंगार बन गया एकदम, यह तहखाना जैसे बन गया है, भूत बंगला जैसे बना हुआ है ट्राइबल डिपार्टमेंट के नाम पे। ये
सर, और एक बात है कि जो बंडा डेवलपमेंट एजेंसी है और डीडा डेवलपमेंट एजेंसी, दोनों के जो सौ सौ करोड़ आते हैं लगभग फिफ्टी साल से, अभी तक उन लोग का डेवलप नहीं डेवलपमेंट नहीं हुआ है। कहीं पर स्कूल नहीं है, कहीं पर लड़कियों को आंध्रा भेजा जा रहा है, आंध्रा चालान कर लिया जा रहा है।
देखिए, मैंने देखा माइनर लड़कियों को, कम उम्र के हमारा ट्राइबल बहन सबको इस राज्य से दूसरा राज्य पलायन किया जा रहा है।
अब कम उम्र वाला को इस जगह में पढ़ने का व्यवस्था नहीं है, रोजगार का व्यवस्था नहीं है। और यहाँ के कुछ लोगों, कुछ एजेंसी ये जो टीन एज है उसको बाहर राज्य में काम करने के लिए कोई आंध्रा, कोई केरला, कोई दिल्ली, कोई बॉम्बे, कोई चेन्नई में भेज के इनसे फ़ायदा लूट ला रहा है। ये सारा सारा अन्याय हो रहा है। आज ये राज्य सरकार को आगे बढ़ के इस चीज़ को रोकना चाहिए और इन महिला के लिए, इन बहन के लिए पढ़ाई के लिए व्यवस्था, कॉलेज के लिए व्यवस्था, ट्रेनिंग के लिए व्यवस्था, ऐसे बहुत सारे केंद्र और राज्य सरकार का योजना है। इस योजना को तहत अगर इस एरिया को डेवलपमेंट करता है तो ना, अगर यहाँ पर रोजगार का व्यवस्था होता है तो ये इसको पलायन होने में आज मजबूर होकर पलायन भी हो रहे हैं।